नेटी एक non blocking IO client server framework है, जिसको यूज करके maintainable high performance protocol servers और क्लाइंट्स बना सकते हैं। इस वीडियो में देखेंगे कि नेटी को यूज करके कैसे UDP Communication कर सकते हैं। इसके लिए एक क्लाइंट बनाएंगे जो हर दो सेकंड के बाद एक मैसेज सर्वर को भेजेगा और फिर सर्वर उस मैसेज को रीड करके एक मैसेज क्लाइंट को भेजेगा। इस वीडियो में हम Step wise step देखने वाले हैं, तो इस वीडियो को मिस नहीं करिएगा। तो मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो में एंड तक। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। नेटी को डाउनलोड करने के लिए हम लोग इस साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग लेटेस्ट वर्जन आज के टाइम पे 4.1.55 यूज करने वाले हैं। ये 8 दिसंबर 2020 का रिलीज है। Wireshark से हम लोग लैन पैकेट को देख सकते हैं। Wireshark को डाउनलोड करने के लिए हम लोग इस साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे विंडोज़ इंस्टॉलर 32 बिट या 64 बिट और मैक इंस्टॉलर यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले न्यू प्रोजेक्ट बनाते हैं। प्रोजेक्ट का नाम Java Netty UDP tutorial रख देते हैं और इस फाइल को डिलीट कर देते हैं। फिर नई क्लास बनाते हैं सर्वर के लिए और क्लाइंट के लिए भी नई क्लास बनाते हैं। पहले वेरिएबल्स को इनिशियलाइज करते हैं। सेल्फ आईपी 127.0.0.1 हम लोग लूप बैक यूज करने वाले हैं, तो सेल्फ आईपी और सेंड आईपी सेम रहेगी, लूप बैक आईपी रहेगी। और सेल्फ पोर्ट 5060 और सेंड पोर्ट हम लोग 5062 डाल देते हैं और मैसेज जो भेजना है वो इनिशियलाइज कर देते हैं। मैसेज के साथ मैसेज काउंटर भी भेजेंगे, तो इसके लिए मैसेज काउंटर भी इनिशियलाइज कर देते हैं।
फिर इसको कॉपी करके इस क्लाइंट में भी पेस्ट कर देते हैं और मैसेज को चेंज कर देते हैं और पोर्ट को भी इंटरचेंज कर देते हैं। आईपी सेम रहेगी। फिर इसमें मेन के अंदर कंस्ट्रक्टर कॉल कर देते हैं, सेम सर्वर के अंदर कर देते हैं। फिर अब हम लोग NIO event loop group बनाते हैं। ये पहले हम लोग को ये लाइब्रेरी को इंक्लूड करना होगा जो हमने डाउनलोड किए थे उसको एक्सट्रैक्ट करके ये कॉपी करके हम लोग जहाँ जो प्रोजेक्ट है उसके लिब फोल्डर में पेस्ट कर देते हैं। फिर यहाँ से हम लोग उसको ऐड कर देते हैं, फिर इंपोर्ट कर देते हैं। फिर हम लोग बूटस्ट्रैप का ऑब्जेक्ट बनाते हैं। फिर हम लोग ग्रुप मेथड कॉल करते हैं बूटस्ट्रैप का। फिर हम लोग चैनल मेथड कॉल करते हैं, फिर उसके अंदर NIO datagram channel dot class add कर देते हैं। फिर हम लोग हैंडलर ऐड कर देते हैं इवेंट के लिए। क्लास को एक्सटेंड एक्सटेंड करते हैं simple channel inbound handler datagram packet. फिर इसके अंदर चैनल फ्यूचर क्रिएट करते हैं बूटस्ट्रैप को बाइंड कर मेथड कॉल करके उसके अंदर सेल्फ पोर्ट पास कर देते हैं। फिर प्रिंट डाल देते हैं चैनल फ्यूचर का। फिर चैनल गेट करते हैं चैनल फ्यूचर से। Ex dot print stack trace add कर देते हैं कैच में, प्रिंट डाल देते हैं चैनल का। फिर वेट करते हैं चैनल को क्लोज करने के लिए, क्लोज होने के लिए।
प्रिंट डाल देते हैं। फिर फाइनली के अंदर ये इवेंट लूप ग्रुप को शटडाउन ग्रेसफुली मेथड कॉल कर देते हैं। चैनल वेरिएबल को इनिशियलाइज कर देते हैं फाइनल फाइनल हटा के। अब हम लोग जो मैसेज आया है उसको गेट कर दे, करते हैं, जो पैकेट आया है उसको गेट करते हैं I dot content dot to string method call करके। प्रिंट डाल देते हैं सर्वर बाइट रिसीव्ड। लेंथ और मैसेज को प्रिंट कर देते हैं और मैसेज भेजते हैं यहाँ से बाइट बफ का वेरिएबल बना के। ये मैसेज भेजना हम लोग को मैसेज काउंटर के साथ उसकी लेंथ निकाल लेते हैं। फिर इस बाइट बफ में बाइट्स राइट कर देते हैं गेट बाइट्स मेथड कॉल करके। फिर प्रिंट कर देते हैं सर्वर ने क्या भेजा है। फिर इस काउंटर को इंक्रीमेंट कर देते हैं। फिर चैनल हैंडलर कॉन्टेक्स्ट का write and flush method call कर देते हैं। इसके अंदर बाइट बफ पास करेंगे। उसके पहले डेटाग्राम पैकेट बना देते हैं। इसके अंदर जो मैसेज बाइट बफ और जिसको मैसेज भेजना है वो पास कर देते हैं। उसकी आईपी और पोर्ट पास कर देते हैं। फिर राइट एंड फ्लश के अंदर ये सेंड पैकेट आएगा, ना कि बाइट बफ आएगा। फिर इसके अंदर ये कॉपी कर लेते हैं। फिर यहाँ पे ये मेथड पेस्ट कर देते हैं और ओवरराइड एनोटेशन ऐड करके जो एरर आई cos dot print stack trace और चैनल हैंडलर कॉन्टेक्स्ट को क्लोज कर देते हैं।
फिर इसको कॉपी करके हम लोग क्लाइंट में पेस्ट करेंगे। फिर इसको भी कॉपी करके हम लोग यहाँ पेस्ट कर देंगे क्लाइंट के अंदर। इसको भी कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। फिर मैं प्रिंट को चेंज कर देंगे। फिर यहाँ पे टाइमर ऐड करेंगे हर दो सेकेंड में मैसेज भेजने के लिए। 2000 मिली सेकेंड यानी टू सेकेंड को इनिशलाइज कर देंगे। फिर एक फंक्शन एक्शन इवेंट बनाएंगे, इसके अंदर पैकेट सेंड करेंगे, वो यहाँ से कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देंगे और चैनल यहाँ पे डाल देंगे और चैनल को चेक कर लेंगे नल तो नहीं है। टाइमर को स्टार्ट कर देंगे। अब हम लोग रन करेंगे सर्वर और क्लाइंट को। Wireshark में देखेंगे ये हम लोग का मैसेज आने लगा है। यहाँ देख सकते हैं क्लाइंट से और सर्वर से मैसेज आने लगा है। यहाँ पे Wireshark में भी देख सकते हैं 5060 पोर्ट से 5062 पोर्ट पे। Thanks for watching.